मेजा पुलिस ने सपाय MLC मान सिंग यादव वो उनके साथ ही स्कूल प्रबंधक संजय यादव को 40 लाख रुपए के साथ गिरपतार किया इतनी मोटी रकम लेके वो कहां जा रहे थे इसकी जांच की जा रही है मामले की जानकारी इंकम टेक्स विभाग को दे दी गई है पुलिस की पुँच्टाच में सपाय MLC रुपए का डिटेल नहीं दे पाए ESP यमनापार सौरब जिच्छीत ने बताया कि DIG SSP सरशेश त्रिपाठी को किसी ने सूचना दी थी कि कुछ लोग लाखो रुपए लेकर मेजा की तरफ निकले है इसकी सूचना मिलते ही मेजा रोट के समी पहलवान ढाबे के पास पुलिस द्वारा चेकिंग लगाई गई आग सुबह तीन बजे के करीब एक इसकार पियो गाड़ी रोकी गई मामले की जानकारी पुलिस के आला अधिकारियों को दे दी गई है इसपी ने बताया कि मामले की चानविन की जा रही है इंकम ट्रेक्स विभाग की रिपोर्ट आने के बाद आगे की कारवाई की जाएगी MLC मान सिंग यादव संजय यादव उनके ड्राइवर के खिलाप लिखा पढ़ी की गई है वही MLC मान सिंग यादव उक्त पैसे का डिटेल नहीं दे पाए उस पैसे को वो बिजिनिसमें संजय यादव का बताये है फिलहाल भारी संख्या में सपाईयों के एकत्रित होने पर लिखा पढ़ी करने के बाद रुपयों को जब्त करते हुए MLC मान सिंग यादव को रिहा कर दिया गया